हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है एक होंडा की SP 125 और एक खड़ी हुई है होंडा की Shine 125। अब दोस्तों ये दोनों बाइक में बड़ा कंफ्यूजन होता है भाई, किसके साथ जाना है, कौन सी लेना है। सो, आज के इस वीडियो में दोस्तों आपको यही बताने वाला हूँ दोनों का कंपैरिजन डिटेल में कि भाई कौन सी आपके लिए बेस्ट रहेगी, आपको कौन सी बाइक के साथ में जाना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों के प्राइस के बारे में, दोनों में आपको कितना प्राइस डिफरेंस देखने को मिलता है। जाहिर सी बात है कोई चीज़ लेने वाले लेने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में जरूर सोचते हैं। दोस्तों आपको बता दूं अपनी जो SP 125 है वो आपको टॉप मॉडल बता रहा हूँ ना, नाइन्टी थाउजेंड, नब्बे हज़ार रुपये के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है, ठीक, S P one twenty five top model. वही दोस्तों अगर आप मान लीजिए अपनी Shine 125 top model लेंगे तो लगभग आपको वो एटी फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्राइस डिफरेंस देखने को मिलता है। मतलब दोनों बाइक में ऑलमोस्ट मान के चलिए पाँच से छः हज़ार रुपये के आसपास का प्राइस डिफरेंस आपको मिल रहा है। हालांकि बहुत बड़ा प्राइस डिफरेंस नहीं है, बट इस प्राइस प्राइस डिफरेंस में आपको चीज़ें बहुत मिल जाती है भाई, इसकी गारंटी है। चलिए लाइट ऑन करता हूँ, सबसे पहले फ्रंट में आता हूँ। दोस्तों अपनी जो Honda Shine 125 है उसमें आपको लाइट जो है फ्रंट में नॉर्मल हेलोजन बल्ब देखने को मिल जाता है। बट दोस्तों यहाँ पे अपनी जो यहाँ पे जो अपनी SP 125 है उसमें आपको फुली एलईडी लाइट आपको देखने को मिल जाता है। तो ये एक बड़ा फर्क आपको दोनों बाइक में देखने को मिलेगा, LED light versus halogen light है यहाँ पे डायरेक्ट भाई, कोई कंपेरिजन नहीं दोनों बाइक का। आप देख पा रहे हैं SP 125 में फुली एलईडी लाइट मिल रही है और फ्रंट के लुक से दिखती भी बहुत ज़्यादा अच्छी है भाई, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है, दिखती भी बहुत अच्छी है। प्लस टर्न सिंगल लैब आपको दोनों में जो है बल्ब देखने को मिलेंगे। बाकी लाइटिंग में एसपी अपने यहाँ पे सीधे सीधे विनर है। मैंने आपको बोला भाई आठ है उस उस छः हज़ार रुपये में आप चीज़ें जो है बहुत अच्छी लेंगे अगर आप उससे कंपेयर करते हैं तो, ठीक। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको एलईडी जो है देखने को मिल जा रहा है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब दोनों बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों दोनों बाइक में आपको जो सस्पेंशन है आपको टेलीस्कोपिक मिलेंगे। पहले आप वो देख लीजिए यार, इंडिकेटर मैं ऑन करके दिखा देता हूँ, ठीक। उसके बाद देख पा रहे हैं इंडिकेटर भी जो आपको बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। मैं बात करूँ फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, फ्रंट में दोस्तों दोनों बाइक पे जो आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, आप देख पा रही है SP 125 के सस्पेंशन है, आपको टेलीस्कोपिक मिलेंगे। और आप देख पा रही है Shine 125 के सस्पेंशन, ये भी आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलते हैं। सस्पेंशन की जो क्वालिटी है वो भी दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा अच्छी बेहतर देखने को मिल जाती है, ठीक। फ्रंट में आपको 800 के टायर साइज दोनों में देखने को मिलेंगे। प्लस फ्रंट में ये दोनों ड्रम ड्रम ब्रेक वाली है, दोनों में डिस्क वाला मॉडल भी आता है जो कि दोनों का टॉप मॉडल है, जो कि आपको दोनों में 240 mm की डिस्क प्लेट मिलेगी अगर आप दोनों का टॉप मॉडल लेंगे तो, ठीक। दोनों का अगर आप टॉप मॉडल लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप लेना चाहें तो आप ज़रूर जो है ले सकते हैं, ठीक। अगर डिस्क वाली लें तो ज़्यादा बेहतर है मेरे हिसाब से, आपको डिस्क वाले के साथ में ही जाना चाहिए भाई, मेरे हिसाब से तो आपको डिस्क वाले के साथ में ही जाना चाहिए।
चलिए अब चलते हैं दोस्तों दोनों के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ। दोस्तों दोनों का इंजन में ज़्यादा फर्क नहीं है। sp 125 में इंजन टाइप में आपको 124 सीसी का single cylinder air cooled four stroke SI engine मिलेगा। Shine 125 में 124 सीसी का air cooled single cylinder four stroke SI engine मिलता है। Shine 125 मैक्सिमम पावर में 10.6 का पावर जनरेट करती है, 11 के आसपास का टॉर्क जनरेट करती है। sp 125 10.7 का पावर जनरेट करती है, 10.9 का टॉर्क जनरेट करती है। अब बोलेंगे भाई आप एसपी का पावर कम कैसे हो गया एक पॉइंट वन, वो कारण पता है क्या है? एसपी का वेट ज़्यादा है, शाइन का वेट कम है, दोनों का इंजन सेम है, इसलिए एसपी का जो पावर है वो थोड़ा सा कम हो गया, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा कम हो गया। बाकी दोनों में पाँच गियर है, दोनों में एयर कूलिंग इंजन आता है, दोनों में फ्यूल सिस्टम एफ आई आता है, इसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। बोर साइज दोनों का 50 एम एम है, स्ट्रोक साइज दोनों का 63.1 एम एम के आसपास का मिलेगा। प्लस दोनों में जो आप लोगों को नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट आपको क्लच यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मतलब इंजन क्वालिटी जो है दोनों की बहुत अच्छी है। बाकी आपको पता है दोस्तों होंडा का इंजन है तो भाई होंडा कभी भी इंजन में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। इंजन की जो क्वालिटी दोस्तों होंडा की आपको बहुत बेहतर देखने को मिल जाती है। और नो डाउट दोस्तों होंडा है भी बहुत बेहतरीन बाइक, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है यार मेरे हिसाब से। होंडा इस मामले में जो है एक काफ़ी अच्छी बाइक निकल कर आती है। प्लस दोनों का दोस्तों आपको बता दूँ E twenty B S six norms वाला जो इंजन है वो आपको दोनों बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, दोनों में आपको ई ट्वेंटी नॉर्म्स मिलता है। चलिए बात कर लें दोनों के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। आपको बता दोस्तों दोनों बाइक आपको लगभग सिक्सटी साठ के आसपास का माइलेज ऑफर करेगी। दोनों बाइक लगभग सेम माइलेज देती है। जीरो टू सिक्सटी में दोनों बाइक को सेवन सेकंड लगते हैं। दोनों की टॉप स्पीड कंपनी क्लेम कर रही है सौ से एक सौ दस किलोमीटर पर आवर के टॉप स्पीड जो है आसपास जो है आपको दोनों बाइक में देखने को मिल जाती है। टॉप एंड परफॉर्मेंस आपको दोनों बाइक की बहुत अच्छी मिल जाती है। ठीक, चलिए अब दोस्तों आ जाते हैं ये दोनों बाइक के रियर प्रोफाइल की तरफ। फ्रंट प्रोफाइल आपने देखा, माइलेज जाना, स्पीडोमीटर जाना, सॉरी इंजन जाना, स्पीडोमीटर नहीं इंजन जाना, ब्रेकिंग जानी, सस्पेंशन जाने, ये सारी चीज़ें आप अच्छी तरीके से जान गए दोनों बाइक के बारे में। ठीक है, अब आते हैं दोस्तों दोनों के रियर प्रोफाइल की तरफ। रियर के बारे में आपको दोनों बाइक के बारे में सारी चीज़ें जो है मैं अच्छे से आपको बताऊंगा। बाकी है दोनों बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी, दोनों बाइक जो आपको बहुत बेहतरीन देखने को मिल जाती है। आ जाते हैं रियर प्रोफाइल में। ठीक, दोनों के मैं टेल लाइट ऑन कर देता हूँ। दोस्तों दोनों में रियर में आपको जो टेल लाइट मिलती है ना वो आपको बल्ब देखने को मिलती है। जी हाँ, दोनों में जो है ना आपको टेल लाइट बल्ब मिलेगी। यहाँ पे एलईडी जो है दोनों में आपको नहीं मिलता, किसी एक में नहीं, दोनों में आपको जो है एलईडी नहीं मिलेगा। दोनों में आपको नॉर्मल जो है हेलोजन आपको देखने को मिल जाता है। ठीक, वही दोस्तों आपको बता दूं दोनों में जो रियर टायर साइज है, जो साइन है दोस्तों उसमें आपको टायर साइज मिलता है एटी हंड्रेड, ठीक, सॉरी एसपी में मिलता है एटी हंड्रेड लगभग, और साइन में भी आपको एटी हंड्रेड मिलता है। तो टायर साइज भी दोस्तों दोनों का सेम है, टायर साइज में दोनों में कोई फर्क आपको नहीं आएगा, आपको मैं क्लियर कर दूं। ठीक है, ताकि दोनों का जो एग्जॉस्ट नोट है दोस्तों भी आपको बहुत ही बेहतरीन और बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। दोनों का एग्जॉस्ट नोट मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा जो है पसंद आता है। बाकी आप जो है <clears throat> जब करेंगे, चलाएंगे, सामने से देखेंगे, टेस्ट ड्राइव लेंगे तो आपको जो है <clears throat> ज़्यादा बेहतर जो है समझ में आएगा। ठीक, एग्जॉस्ट नोट भी दोनों का बहुत ही अच्छा आपको मिलेगा। दोनों में आपको रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है, दोनों में आपको रियर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेंगे। ठीक, दोनों में सस्पेंशन में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है।
अब मैं दोस्तों देखिए जो रियर का जो डिज़ाइन है ना, मुझे एसपी का थोड़ा सा स्पोर्टी लगता है यार। और इसका जो कंपनी ने टायर दिया उसकी ग्रिपिंग भी थोड़ी अलग है। एमआरएफ के जयपर सीरीज है ये, इसकी ग्रिपिंग भी आपको थोड़ी बेहतर मिल जाती है as compare to S P Shine one twenty five के टायर। ये चीज़ आपको इसमें थोड़े बेहतर मिल जाएंगे, ये आप कंपेयर करके देख सकते हैं। और आप एक बार रियल लाइफ में देखेंगे तो आपको और जो है ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा। अब चलते हैं दोनों के दोस्तों स्पीडोमीटर की तरफ, दोनों के स्पीडोमीटर के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक, चलिए दोनों के स्पीडोमीटर आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि जो sp 125 इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलता है। ये एक मेजर फर्क है दोनों बाइक पे। पहले आप साइन का मीटर देखिए, यहाँ पे फुली एनालॉग मीटर है, कुछ भी डिजिटल नहीं है। इसमें आपको स्पीडोमीटर, टेकोमीटर और अपना ओडोमीटर, फ्यूल गेज, बस इतने फीचर आपको मिलेंगे। फीचर वाइज आपको यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा खास चीज़ देखने को नहीं मिलती। अगर मैं बात करूँ अपनी Shine 125 के बारे में, वहीं अगर मैं बात करूँ एसपी के बारे में, दोस्तों एसपी में जो आपको फुली डिजिटल मीटर मिलता है। सबसे पहले की देख लीजिए की है स्पीडोमीटर में यहाँ पे आपको फुली जो डिजिटल मीटर आपको इस बाइक पे देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों स्पीडोमीटर के बाद आपको बता दूं इसमें आपको ओडोमीटर है, क्लॉक है, फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, प्लस आपको बाइक में जो है डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा, प्लस दो स्विचेस दिए जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। सीधी सी बात है भाई, सीधी बात, नो बकवास, sp 125 feature के मामले में साइन से ज़्यादा बेहतर है। बाकी सारी चीज़ें दोनों बाइक का ऑलमोस्ट सेम आपको मिलेगा। ठीक दोस्तों, दोनों बाइक के अगर मैं बात करूं वेट के बारे में, तो भाई साइन वेट काफ़ी लाइट वेट है, एक सौ चौदह के जी, एस पी एक सौ अट्ठारह के जी, एस पी की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ग्यारह लीटर, साइन की है दस लीटर, ठीक। और सीट हेड है साइन की सात सौ नब्बे एम एम, एस पी की है सात सौ नब्बे एम एम, सेम है। ग्राउंड क्लियरेंस दोनों का ऑलमोस्ट वन सिक्सटी एम एम के आसपास का मिल जाता है। ये दोनों का डिटेल कंपैरिजन था। अब आप पे डिपेंड करता है दोस्तों आप किसके साथ में जा रहे हैं। मेरे हिसाब से दोस्तों आपको जो है एसपी के साथ में जाना चाहिए। अब आप पे डिपेंड करता है भाई आप कौन सी ले रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।